ब्रेक के बाद स्वागते आप सबीका खबरों में आगे बढ़ेंगे जहांपर देरादुन में सीम तिरच सिंग रावत की पतनी कोरोना संकरमित पाई गई सीम के डॉक्टर एनेस बिस्ट ने चारी किया हेल्थ बुलेटिन तिरच संग रावत की पतनी रश्मी रावत कोरोना पॉस्टि पाई गई सुकी खासी की शिकायत पर कराया गया तक ओना टेस्ट डॉक्टरों के निगरानी में होम आइसोलेशन में उन्हें रखा गया है वही सेम तिरच सिंग रावत के स्वास्त में तेजी से सुधार हो रहा है समय खासी की सिकायत होने पर आज देर साम डॉक्टर रश्मी रावत धर्मपत्नी मानमी मुख्यमंत्री उत्रापंट का भी कोरोना टेस्ट कराया गया जोकी पॉजिटिव आया है उनमें अभी बागी कोई लक्षन नहीं उनको होम आइसोलेशन में रखा गया है उनके सभी पैरामेटर स्थेर हैं दुसरी दरह मानमक्र मंत्री जी के स्वास्त में तेजी से सुधार होगा जल्दी ही हुआ हम सबके बीच तो सीम तिरच सिंग रावत की पतनी रश्मी रावत को ना पॉस्टिव पाई गया है डॉक्टर की निगराली में उन्हें होम आइसोलेशन मे रखा गया है आपको बता दे सुखी खासी की शुकायत पर उन्हें कोर्ना टेस्स करवाया गया था जहां पर वो कोर्ना संकरमेट पाई गई हैं वही सीम तिरच सिंग रावत की स्वास्त की बात करें तो अभी फिलाल उनका स्वास्त में काफी तेजी से सुधार हो रहा है लेकिन अब रहा कि धरम पर्फैन है रश्मी एरावत को भी फॉल्डे के बाई हैं कि तुम में आगे साज अपस्ता है कि जो जानकारी मुस्या मंतिर के जो डॉक्टर है एंस बिस्ट उन्होंने हैं जारी करते बें जानकारी दीन अलागी सल देव शाम को उनकी जो रिपोर लेकिन जानकारी मुख्यमंतरी के साथ अब उनकी धरम पत्नी भी परोना पॉजिटिव हैं जी सुबाश अगर बात करें मुख्यमंतरी की तो अभी फिलाल सीम तिरज सिंग रावत की अहालत में कितना सुधारा आया है मुख्यमंतरी सिरा सिंग रावत अभी सुध है ऐसे जानकारी उनके जानकारी उनके जानकारी देते वे बताया है चले सुबाश तमाम चानकारी आपका बहुत बशुक्रें सरकार ने उतराकर आने वालों के लिए गाइडलाइन चारी कर दिये गाइडलाइन में कहा गया है कि विभिन अराज्यों में कोर्ना संक्रमेंट के बढ़ते महामलों को देखते हुए उतराकर में कोर्ना के प्रसार को रोकने के लिए कुछ पावन दिया लागो की गई गाइडलाइन चार्ट से लागो हो जाएंगी इसके तेट महारास्ट्रों केरल करनाटका पंचाब मध्यप्रदेश तमिलाडू गुच्वात हर्याणा उतरप्रदेश दिल्ली और राज़िस्तान से आने वाले हर याक्तरी को उतराकर आने के लिए लेकर ही परवेश मिल पाएगा जिसको देखते हुए मुक्या सचीव ने निर्देश जारी कर दिये गए हैं साथ ही जिला परशाषन को आदेश दिये हैं कि सभी एयरपोर्ट्स रेल्वेस्टेशन और बसड़व साथ ही बॉटर एरिया के स्थानों पर कोवीड टेस्ट की इस्तिती को बनाने के लिए सबी वेवस्ताइं पूरी कर ली जाएं परदेश में कोरोना के मामलों को बढ़ते हुए देखते हुए ये जिसक देश चारी किया गया है हाला कि एक अपरायल से ये सबी लागू कर दिये जाएंगे घरदू से सुबाज को और इंडिया नियू हुआ है और इस अफसर पर शद्धालू देश के कोने कोने से गंगा स्नान करने के लिए हर के पोड़ी पहुंच रहे हैं हिंदू मानताओं के अनुसार कुम्ब में स्नान करने का अलगी महत्व होता है और आज से ही हरिद्वार में कुम्पर्व की शुरूत हो रही है स्नान करने वाले शधालू COVID-19 का भी पालन कर रहे हैं और गंगा में डिस्ट्रेंस बना कर स्नान कर रहे हैं हम देख रहे हैं 2021 में पूरा विश्व यहां पर जैसे उमड पड़ा है आस्ता की डुक्यां लग रही है और बड़ा ही आनन्द और बड़ा ही आध्यात्मिक स्थान पर बड़ा ही पाउन जो गंगा महरानी है उनके आशुरे में जो स्नान लगाया आज कुम मिले में बहुत ह आनन्द और अच्सा बहुत आख़ा हमें बाहर निकले मन आखा रहा है और यहांकर हमना यकंहांगा स्नान हो और मैस जाया हरिद्वार में आज से कुम्मेला विधिवत रूप से शुरू हो गया है हरकी पोडिक्षेत्र से कुम्म के पहले दिन 24 लिया हमारे समाधाता धर्मेंद्र चौतरी ने कुम्मेला विधिवत रूप से कुम्मेला विधिवत रूप से कह सकते हैं और पहले इसनान का यह दिन है और बड़ी संख्या में सदालू इसे कुम्म पर इसनान करने के लिए हरिद्वार पहुंचे होए हैं यहां की प्याड़ी चेत्र है यह वो ब्रह्म कुंड चेत्र है यहां पर अखाड़े इसनान करते हैं होद हर आदमी की इच्छा रहती है कि वो अकर गंगा इसनान करने हरिद्वार आए तो यहां पर जरूर उसकी दुपकी लगनी चाहिए तो इसी मनुकामने के साथ लोग यहां पर पहुचते हैं यहां परव जो बारे साल की बाद आता है और यहीं वज़े है कि इस फ़र में हर कोर्स सदालू हर दौर पोचना चाहता है दुपकी लगए नान पंडी जी मौझूद हैं, उनसे बात करते हैं, पंडी जी कि कुम मेले की आज से सुरुबात हो गई है, क्या मैसीज यहां से जाना ताइए, क्या आपको लगता पड़ी है? हर हर गंगे जयमा गंगे सबसे पहले सभी भक्तों को कोटी-कोटी नमन जयमा गंगे आज से महा कुम्ब प्रसासन के द्वारा जो है कुम्ब की सुर्वात कर दी गई है अभी कुछी देर पहले मेला अधिकारी दिपक रावज जी मेला SSP जनमे खंडूरी जी और अभी आई सभी भक्तों से आगरा है कि अरिद्वार में जो प्रसासन और प्रसासन के द्वारा गाइडलाइन जारी की गई है वह सुरक्षित कुम्ब नहाएं और भव्य और दिप्रकुम्ब में आप देख सकते हैं कि हजारों की संक्या में स्रादालू आना प्रारंब हो चुका है औ और गंगाजी में आस्था की डूबकी लगा रहे हैं और यही वह अस्थान है जहां 12 साल में महा कुम्ब का अश्नान होता है हरकी पोड़ी ब्रह्मकुंड पे कुम्ब का अश्नान होता है जहां अमरित का बुंद गिरा है और इसी ब्रह्मकुंड में अश्नान करने से समस् जो गाई लाइन है उसका पालन कराना भी बहुत बड़ी प्रसासन के सामने चनोती है लेकिन बावजूद इसके पुरी फोर्स यहां पर तेहनाद कर दी गई है और मेला प्रसासन ने वियापक तयारी की है कि दिव्य कुम हो बव्य कुम हो और जिसकी एक सकुसल होने की कामना को लेकर कुछ देल पहले मेला दिकाली दिपक रावत और मेला आईजी संजे गुजियाले हरकी परड़ी पहुंचकर प्रूजा अक्षना की है और आज से आज पहला दिन है विदीवत प्रूप से कुम मेले का सुरुबा कियां पर हो गई है धरमें दुचादरी इंडिया मसूरी ट्रेडर्स वेलफेर एससेशन के दो दिवसे चुनाफ शांधिकुन तरीके सिसंपन हो गया वदवार को मसूरी रादा कुछनमंदिर के सबागर में एससेशन के मामंतरी और कुछादक्ष पद के लिए चुनाफ हुआ जिसको लेकर सुबा 9 बजे मतान चुरू हो जो शांतीन बजे तक चलता रहा मामंदरी पर पर जग्षीत कुक्रेजा और प्रक्रमाय की पीच कांटी पी चक्तर हुई जिसमें जग्दीत कुक्रेजा ने 140 मतों से विजय हासल की वही कोशादक्ष अपद में अगेंदर उन्याल ने राजेश को वेल को 207 मतों से हराए और चुनोतियां भी बढ़ गई हैं क्योंकि अब जंता ने बड़े विश्वास से हमें जिताया है तो हमारे पर जिम्मेदारी का जिम्मेदारी भी दुगनी है और हम अपनी जिम्मेदारी के साथ अपनी जंता की उमीदों पे खरा उतरने का पूरा प्रयास करेंगे और व जा रहे हैं और उमीद करेंगे आने वाले समय में अगले दो सालों में अपना 14 साल का कारे काल पूरा करने के लिए हम वे पारी योग वो काम करेंगे जो भी तक नहीं होगे पढ़ना शुरू हो गया था इन बजे टक बॉड़ पड़ा 17 वोट एक पृत्याशी को और 18 वोट एक पृत्याशी को ذ humor निकले हैं 140 वोट से भाकी जीत को गोशित गया जीता हुआ और 207 वोट से मुनियाल जी गोशित हुआ गोशित गया इसके साथ इस बुलेटें में मुरस इतने देखते रहीं इंट्या नीयोस झाल झाल